नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। अभी तक Agri K.N चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबाना ना भूलें। खेती की अच्छी अच्छी जानकारी के लिए हमारा वीडियो देखते रहा करें। आज हम बात करने जा रहे हैं नाथ कंपनी की न्यू वैरायटी के बारे में, जो कि हाल ही में रिलीज किया गया है इस धान को। इस धान का नाम है गजब, जो कि नाथ कंपनी का है। बीते दो सालों में इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा है। gazab dhan जहां भी लगा है वहां प्रशंसा का विषय बना हुआ था। आने वाले सीजन में भी प्रशंसा का विषय बना हुआ है। जिसने भी लगाया है gazab dhan, वह गजब तरीके से उत्पादन पाया है। बहुत ही कम अवधि का होने के कारण भी पसंद किया जा रहा है। गजब के चावल की बात कर ली जाए तो चावल भी बहुत ही शानदार है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। gazab dhan की जानकारियाँ। gazab dhan एक मध्यम अवधि का धान है। इसके फसल की अवधि की बात कर ली जाए तो 115 से 120 दिनों का होता है। इसके पौधे की ऊंचाई की बात कर ली जाए तो 120 से 125 सेंटीमीटर की होती है। इसके पौधे की स्वभाव की बात कर ली जाए तो इसके तने मजबूत होते हैं, इस कारण फसल गिरता नहीं है। और इसके दानों की बात कर ली जाए तो मध्यम पतला दाना होता है। इसके बीज दर की बात कर ली जाए तो आप अगर थरहा विधि से लगाते हैं तो प्रति एकड़ छः केजी के दर से लगता है। अगर इसका ट्रांसप्लांट सही समय पर हो जाने पर कल्लों की संख्या भी अच्छी होती है। हल्की जमीन कम पानी में भी अच्छा उत्पादन देता है, इसीलिए इसको gazab dhan कहा जाता है कि बालियां लंबी दिखती है। और इसके उत्पादन की बात कर ली जाए 25 से 28 क्विंटल प्रति एकड़ के दर से होता है, जो कि आपके खेत की मिट्टी, मौसम, खाद की मात्रा पे निर्भर करता है उत्पादन। ऐसी ही खेती की अच्छी अच्छी जानकारी के लिए हमारा वीडियो देखते रहा करें और कमेंट करें। मैं आपसे अगली वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए नमस्कार।